मयंक देहरादून, इनका सवाल ऐसा है कि उनको Claustrophobia है, उस कारण वो कभी लिफ्ट में भी नहीं चढ़ सकते हैं। तो इससे कैसे क्या बचा जाए, इससे कैसे क्या दूर हुआ जाए। Claustrophobia एक डर का प्रकार है। डर के जो विभिन्न प्रकार है उसमें बंद जगह का डर लगना उसको Claustrophobia कहते हैं। यानी अगर जगह छोटी सी है और वो बंद है तो बहुत डर लगता है। लिफ्ट जैसी जगह है, छोटी सी रूम है, वहीं भी डर लगेगा। ये डर क्यों निर्माण होता है? तो शायद बचपन में कभी किसी कारणवश एक छोटी सी जगह में अटक गए और वहां से अपनी छुट्टी नहीं हो रही है, वहां से बाहर निकल नहीं पा रहे हैं, तो भी ये डर निर्माण हो सकता है। कभी-कभी घर के लोग पनिशमेंट कर कर किसी बच्चे को किसी अलमारी में बंद कर देते हैं या फिर किसी रूम में बंद कर देते हैं, छोटी सी रूम में, उस कारण भी ये डर पैदा हो सकता है। तो उसके कारण हो सकते हैं, लेकिन ये डर जिंदगी भर साथ में चलता है, उसी को Claustrophobia कहते हैं। डर दूर करने का इस दुनिया में एक ही मार्ग है। जिस बात का हमें डर लगता है उसको फेस करो, बार-बार फेस करो, बार-बार फेस करो, वही एक विजय प्राप्त करने का मार्ग है। मैं मेरे जीवन में बहुत डरपोक था। 19वीं साल की उम्र तक मुझे हर चीज का डर लगता था। मुझे Claustrophobia नहीं था, लेकिन बाकी हर चीज का डर था। बहुत डरपोक था मैं। मैं बहुत पढ़ता था, कहीं तो भी मैंने पढ़ा, अब किसका ये वाक्य है मुझे आज याद भी नहीं है, कि जिस चीज का आपको डर लगता है उसको फेस कीजिए। और मैंने अपने जीवन में इस डर को फेस करने के प्रयोग किए, धीरे-धीरे अपने आप में बदलाव लाते गया और आगे चलकर इतना निडर बना कि अंधविश्वास का जब मैंने काम शुरू किया 1982 में, मेरी उम्र के 31वें साल में, तब रोज मेरी जिंदगी डेंजर में रहती थी। आज मैं बाहर पड़ा हूं, व्याख्यान दे रहा हूं, जिंदा वापस लौटेगा इसकी गारंटी नहीं है। ऐसे वातावरण में सालों साल में जीते आया, कभी डरा नहीं। इतना निडर आगे के जीवन में मैं बना।
मेरा जो YouTube Channel पर पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का सीरीज़ है, व्यक्तित्व विकास का सीरीज़ है, उसमें बहुत विस्तार से ये बात मैंने रखी है। आप उसको सुनिए, बार-बार सुनिए, आपको बहुत बल मिलेगा। यानी एक बार अगर आप निश्चय करें, चाहे जो हो गए हो जाए, मैं इस डर पर डर पर विजय प्राप्त करूंगा, मरूंगा लेकिन विजय प्राप्त करूंगा, ये निश्चय कर कर अगर आप इसको फेस करना शुरू करेंगे तो डेफिनेटली आप इस पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। मैंने मेरे जीवन में तो डर पर इसी ढंग से विजय प्राप्त की है, हर प्रकार के डर पर, इवन भूत के डर पर भी इसी ढंग से मैंने विजय प्राप्त की है। जबकि मुझे 10वीं क्लास में मैं पढ़ रहा था तब मुझे भूत लगा था और वो मांत्रिक ने उतारा था। तो इस ढंग से डर निकाला जा सकता है। यानी आपको प्रैक्टिकली क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले अपने आप को समझाना पड़ेगा कि लाखों लोग लिफ्ट में जाते हैं, ये जो डर है मेरा साइकोलॉजिकल है, उसको कोई लॉजिक नहीं है। लाखों लोग रोज लिफ्ट में चढ़ते हैं, लिफ्ट के बाहर जिंदा वापस आते हैं, लिफ्ट में कोई मरता नहीं है, लिफ्ट में ऐसा कुछ नहीं होता है मरने लायक। ये केवल मेरा साइकोलॉजिकल डर है और उसको मुझे फेस करना है। चाहे जो हो जाए मैं लिफ्ट में चढ़ूंगा, दुनिया की इधर की उधर हो जाए, नहीं नहीं मैं लिफ्ट में चढ़ूंगा फिर मेरी सांस बंद हो जाएगी, हो जाएगी तो हो जाएगी, मैं मर जाऊंगा, मर जाऊंगा तो मर जाऊंगा। ये तैयारी अपने आप को समझाइए, लिफ्ट में चढ़िए, लगे तो एक आधे मित्र को साथ में लीजिए, पहली बार एक ही नंबर दबाइए ताकि आप एक ही मजले पे जा पाओगे। बाहर आइए, तब आपको बहुत डर महसूस होगा, अपनी सांस बंद गिर रही पड़ रही है ऐसा आपको लगेगा, लेकिन आपकी सांस बंद नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप कितने भी डरे हुए हो तो भी आपका जो अंतर्मन होता है वो खुद की सुरक्षा के लिए बहुत जागरूक होता है। वो अपने आप को बचाना बहुत अच्छे ढंग से जानता है और अपने आप को बचाने के लिए जो आवश्यक है वो करेगा। अब शायद ये अंतर्मन ये भी करेगा कि लिफ्ट को आगे बढ़ने ही नहीं देगा, वहीं चिल्लाना चालू कर देगा, अभी के अभी लिफ्ट बंद करो, रोको, ऐसा बोलेगा।
लेकिन वो नहीं करने का, ऐसा अंदर से बहुत लगे तो भी नहीं करने का। पहला पहला मजला आने तक बिल्कुल कुछ नहीं करने का, पहला मजला आने के बाद में बाहर आने का। तो आपको थोड़ा आत्मविश्वास आ जाएगा कि मैं चलो एक मजला आया। फिर अपने आप को समझाओ, ढाढ़स बधाओ, दूसरे दिन दूसरे मजले जाओ, तीसरे दिन तीसरा मजला जाओ। ये अगर आप बार बार करोगे, अपने आप को समझाते जाओगे, चाहे दुनिया इधर की हो उधर हो जाए, मैं फेस करूंगा, जो भी परिणाम हो गए उनको भुगतूंगा, मैं मर गया तो भी चलेगा लेकिन मैं इसको फेस करूंगा। इस ढंग से अगर आप उसको फेस करोगे तो शायद आप भी इस डर से मुक्त हो पाओगे। मैंने तो अपने जीवन में इसी ढंग से सभी डर भगाए हैं और कोई डर छोटा और बड़ा नहीं होता है। जिसको डर महसूस होता है उसके लिए हर डर बहुत बड़ा होता है। यानी मेरे डर छोटे थे और आपके डर बहुत बड़े हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये एक तरीका है जो साइंटिफिक भी है, रिजल्ट भी देने वाला है, डिफिकल्ट भी है। दूसरा तरीका है जो इसी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के मेरे सीरीज में आपको सुनने को मिलेगा, जिसको हम कहते हैं विजुअलाइजेशन या डीसेंसिटाइजेशन टेक्निक, जिसमें हम एक्चुअली लिफ्ट में नहीं चढ़ते हैं, लेकिन हम लिफ्ट में चढ़े हैं और उसमें प्रवास कर रहे हैं, लिफ्ट से ऊपर जा रहे हैं, ये कल्पना करते हैं। अब हम तो अपने घर में कुर्सी पे बैठे हैं, सम्मोहन में जाकर रिलैक्स अवस्था में जाकर कल्पना कर रहे हैं। एक्चुअली हम तो कुर्सी पर ही बैठे हैं, लेकिन कल्पना में लिफ्ट में प्रवास कर रहे हैं। ये टेक्निक थोड़ा आसान टेक्निक है, समय थोड़ा ज्यादा लेता है, लेकिन हर एक के लिए अमल में लाना ये संभव होता है। अपने आप से इसमें कम झगड़ना पड़ता है। और जब आप 100 बार 200 बार इस कल्पना में आप लिफ्ट में प्रवास करोगे और उसके बाद में यानी डिसेंसिटाइजेशन टेक्निक का उपयोग करोगे और उसके बाद में एक्चुअली आप जब प्रवास करोगे पहली बार, तो आपको इतना डर महसूस नहीं होगा। और 4-5 बार इस ढंग से प्रवास करने के बाद आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि मैं लिफ्ट में जा सकता हूँ। एक बार आपने लिफ्ट में प्रवास करने पर विजय प्राप्त किया तो फिर छोटी रूम में रहना तो उससे आसान है, छोटी-छोटी बंद जगहों पर रहना उससे आसान है, फिर आपके लिए बाकी की चीज़ें बहुत आसान बन जाएगी। ये दो तरीके हैं, दोनों तरीके मैंने आपके सामने रखे हैं। दूसरा तरीका सीखने का आपके पास अवसर है, मैं पर्सनालिटी डेवलपमेंट का जो वर्कशॉप लेता हूँ वो ज्वाइन करना, ये डिसेंसिटाइजेशन टेक्निक सीखना और उसका उपयोग करना।
पूना में जनवरी में ये वर्कशॉप होने वाला है, तो इस वर्कशॉप में आप आ भी सकते हो, उसको ज्वाइन कर सकते हो। और केवल Claustrophobia के लिए नहीं, बाकी सभी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए आपका इस, आपको इसका उपयोग करने के लिए बहुत सुंदर उपयोग होगा। तो ये वर्कशॉप एक तीसरा साधन है, यानी दूसरा टेक्निक उपयोग में लाने के लिए, वो तंत्र सीखने के लिए ये साधन आपको उपयोग में आ पाएगा।